हेलो गाइस, तो लास्ट वीडियो में हमने indian geography के अंतर्गत ये देखा कि स्टेट्स का इवोल्यूशन और यूनियन टेरिटरीज का इवोल्यूशन कैसे हुआ था और उसके बैकग्राउंड History को समझा था। इस वीडियो में हम जनरली ये बात करेंगे कि पृथ्वी पे जो latitude और longitude Lines होते हैं उसकी क्या ज़रूरत है और भारत जो है latitude और longitude एक्सटेंड के संदर्भ में उसके रेफरेंस में भारत की स्थिति क्या है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे latitude Lines को, उसके बाद longitude Lines को कवर करेंगे। तो सबसे पहले तो बात यहाँ पे ये आती कि ये latitude Lines और longitude Lines को आखिर में क्यों खींचा गया, क्योंकि ये एक इमेजिनरी लाइंस होते हैं, वास्तव रूप से ये पृथ्वी पे ये लाइंस मौजूद नहीं है। ये हमने पृथ्वी को स्टडी करने के लिए, पृथ्वी पे डिफरेंट प्लेसेस को और उसके पोजीशंस को समझने के लिए हमने ये लाइंस को ड्रॉ किया है, ताकि किसी पार्टिकुलर प्लेस पर, किसी पार्टिकुलर, अ, जगह पर हम इस, अ, अ, उस देश को क्या कर सकें, पॉइंट आउट कर सकें। ठीक है, तो ये थी ज़रूरत latitude Lines और longitude Lines की। इसके अतिरिक्त ले-, latitude lines, international date line और इंटरनेशनल टाइम लाइन, ये डेट को और टाइम को भी क्या करते हैं, हमें बताने का काम करते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखेंगे कि latitude Lines क्या होते हैं। देखिए, latitude Lines जो हैं वो पृथ्वी पे वैसे लाइंस हैं। Let me change the colour of this pen. तो latitude Lines क्या है कि पृथ्वी पे एक ऐसे इमेजिनरी लाइंस हैं जो पैरेलल तौर पे खींचे जाते हैं, जो एक दूसरे के क्या होते हैं, पैरेलल होते हैं। ठीक है, ये पृथ्वी पर, ये हमारे, अ, पृथ्वी पर फुल सर्कल का निर्माण करते हुए, फुल सर्कल कहने का मतलब ये पृथ्वी पर पूरा एक राउंड जो है, एक latitude Lines पूरा एक राउंड पृथ्वी पर क्या करते हैं, कंप्लीट करते हैं। तो angular distance from the centre of the earth, ये जो लाइंस होते हैं वो पृथ्वी पे, जो पृथ्वी का जो कोर है जिसे हम सेंटर कहते हैं, पृथ्वी के कोर से ये एंगुलर डिस्टेंस को बताते हैं। आप ये, अ, पॉइंट को समझे नहीं होंगे, मैं बताता हूँ। जैसे कि ये जो है यहाँ पे पृथ्वी का सेंटर है। अब इस पृथ्वी के सेंटर से आप देख सकते हैं कि ये जो, ये जो प्लेन है, ये एक, अ, जो है प्लेन लिया गया है और इस प्लेन से जितने डिग्री के एंगल पे, जैसे सपोज हम मान लेते हैं कि 30 डिग्री एंगल हम लेते हैं, तो एक 30 डिग्री हमने एक एंगल ऐसे लिया, ये 30 डिग्री एंगल लिया, ये सपोज मान ले रहे हैं हम 30 डिग्री, तो इस 30 डिग्री एंगल पे पृथ्वी के चारों तरफ एक फुल सर्कल जो है क्या करेगा, कवर करेगा, तो वो 30 डिग्री latitude कहलाएगा। वो क्या कहलाएगा, 30 डिग्री latitude कहलाएगा। उसी प्रकार से अगर ये 0 डिग्री पर जो है, अगर ये फुल सर्कल का अगर निर्माण करता है, पृथ्वी के चारों ओर एक, एक राउंड को कवर करता है, तो उसे हम 0 डिग्री latitude लाइन कहेंगे। तो 0 डिग्री जो latitude लाइन होती है उसे हम इक्वेटर कहते हैं, ठीक है, इसे हम हिंदी में भूमध्य रेखा कहते हैं, क्योंकि भूमि, ये जो पृथ्वी है, पृथ्वी के बीचों बीच ये लाइन होती है और ये पृथ्वी को टू इक्वल हाफ्स में डिवाइड करती है। टू इक्वल हाफ्स कहने का मतलब है उसे दो भागों में, दो बराबर भागों में डिवाइड कर देती है। तो ये जो 0 डिग्री जो latitude लाइन होता है, लाइन होता है, उसे हम क्या बोलते हैं, इक्वेटर कहते हैं। तो 0 degree equator is the longest latitude lines which divide earth into two equal halves, ठीक है, ये मैंने बता दिया। ये पृथ्वी को दो बराबर भागों में डिवाइड कर देते हैं। Southern hemisphere and northern hemisphere, इसका जो यहाँ पे आप ये देख रहे हैं जो बीच की ये जो लाइन है, ये, ये क्या है, इसके ऊपर का जो पार्ट है, जब पृथ्वी को ये दो भागों में जब डिवाइड करेगा तो इसके ऊपर के पार्ट को हम क्या बोलेंगे, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, और इसके नीचे वाले भाग को हम बोलेंगे southern hemisphere. Full circle and run east to west, ये जो है ईस्ट से लेकर के वेस्ट तक या वेस्ट से लेकर के ईस्ट तक, ये पूरे पृथ्वी पर चारों तरफ एक फुल सर्कल का निर्माण करते हुए क्या करते हैं, पृथ्वी के, उम, भूभाग को कवर करते हैं, उसे एक राउंड जो है क्या करते हैं वहां पे कवर करते हैं। तो ये latitude Lines होते हैं। दूसरे जो latitude Lines होंगे वो अन्य लेटी-, एटी-, अ, जो latitude Lines होंगे उनके क्या होंगे, ये पैरेलल होंगे। देखिए जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये इक्वेटर है, इसके नीचे भी एक latitude Lines है, इसके नीचे भी है, ये सभी जो latitude Lines है पैरेलल हैं। दूसरी बात यह है कि जितने भी latitude Lines होंगे वो क्या होंगे कि आपस में बराबर नहीं होंगे। जैसे नॉर्थर्न हेमिस्फीयर, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में जितने भी latitude Lines है वो ऊपर जाते जाते क्या हो जाएंगे, छोटे होते जाएंगे, क्योंकि पृथ्वी चूंकि एक गोलाकार एक कर्व की तरह है, तो जब हम इक्वेटर पे जब हम बीचों बीच जब खींचते हैं तो वहां पे जो latitude Lines होते हैं, जो 0 डिग्री इक्वेटर होता है वो सबसे लंबा latitude लाइन होता है। उसके ऊपर जब हम जाएंगे, <clears throat> जाएंगे जैसे सपोज 0 डिग्री या 5 डिग्री पे हम अगर latitude Lines खींच रहे हैं तो वो latitude लाइन जो है 0 डिग्री latitude लाइन के कंपैरिजन में क्या होगा, छोटा होगा। उसी तरह से और भी ऊपर जाएंगे तो जैसे जैसे डिग्री का जो है मेजरमेंट बढ़ेगा वैसे वैसे latitude Lines की जो लेंथ है वो क्या, क्या होगी, छोटी होती जाएगी। और 90 डिग्री पे जा करके जो latitude लाइन है वो बिल्कुल ही क्या होगी, नगण्य हो जाएगी। मतलब 90 डिग्री जो हो, जहाँ पे होता है वहाँ पे latitude लाइन क्या हो जाएगा, नल एंड वाइड हो जाएगा। वहाँ पे कोई भी latitude Lines नहीं होगा, वहाँ पे एक डॉट होगा, ठीक है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने बता दिया full circles run east to east, east to west. उसके बाद अब यहाँ पे आप समझिए, प्रश्न कभी-कभी परीक्षा में ये पूछता है कि पृथ्वी पे टोटल कितने latitude Lines हैं टोटल। तो अगर हम latitude Lines को एक डिग्री के अगर अंतराल पे अगर हम ड्रॉ करते हैं, सपोज डी-, जीरो डिग्री पे एक हमने ड्रॉ किया, जिसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम कहते हैं इक्वेटर, जीरो डिग्री इक्वेटर या भूमध्य रेखा, या, अ, इसको बोल सकते हैं जीरो डिग्री latitude Lines. तो जीरो एक एक डिग्री के अंतराल पे अगर हम खींचेंगे तो जीरो डिग्री से एक डिग्री पे, दो डिग्री पे, तीन डिग्री पे, ऐसे करते करते ये जो है मैक्सिमम कहाँ तक जाएँगे, ये 90 डिग्री तक जाएँगे। जैसे कि आप देख सकते हैं, सपोज ये ग्लोब है, सपोज ये मान लेते हैं ग्लोब है, तो यहाँ से ये हमने एक प्लेन ले लिया, ठीक है, तो यहाँ से यहाँ पर ये खींचेंगे तो ये जीरो डिग्री पे खींचा हमने, उसके बाद यहाँ से अगर एक डिग्री पे खींचा तो ये एक latitude लाइन हुआ, फिर दो डिग्री पे, तीन डिग्री पे, चार डिग्री पे, पाँच डिग्री पे, ऐसे करते करते जो है नब्बे डिग्री पे हम जब latitude Lines खींचेंगे तो यहाँ पे मैंने बताया कि ये जो latitude लाइन है क्या वहाँ पे लुप्त हो जाएगी, वहाँ पे वो जो है बिल्कुल एक पॉइंट की तरह होगी, ठीक है। तो जीरो से लेकर के एक से लेकर के हमने, अभी मैं जीरो को काउंट नहीं कर रहा हूँ, एक से लेकर के वन, अ, एक से लेकर के सेवेंटी नाइन डिग्री तक सभी लेटीट्यूड्स होंगे, क्योंकि सॉरी एटी नाइन तक, एटी नाइन डिग्री तक एक एक latitude Lines खींचे जाएँगे। लेकिन नाइन्टी डिग्री पे जैसे हम पहुंचेंगे वैसे latitude लाइन मैंने बताया कि क्या होगा, लुप्त हो जाएगा। तो टोटल जो latitude लाइन है नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में वो कितना हो गए, एटी नाइन हो गए। नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आप समझ गए एटी नाइन। उसी तरह से southern hemisphere में भी टोटल कितने latitude Lines होंगे, एटी नाइन होंगे, ठीक। तो एटी नाइन इंटू टू कितना हो गए, एटी नाइन इंटू टू। ये तो हमने नॉर्दर्न हेमिस्फीयर और southern hemisphere के latitude Lines को देखा। उसके बाद हम एक मिस कर रहे हैं latitude लाइन जिसको हम बोलते हैं जीरो डिग्री इक्वेटर। तो एक जीरो डिग्री इक्वेटर हमारे पास रहेगा तो प्लस वन हो जाएगा। तो टोटल नंबर जो हमें यहाँ से हमें जो मिलेगा वो टोटल नंबर हमें मिलेगा वन सेवेंटी नाइन। कितना है, वन सेवेंटी latitude Lines. तो पृथ्वी पे टोटल एक डिग्री के अंतराल पर अगर हम latitude Lines को खींचेंगे तो टोटल कितने latitude Lines खींचे जाएँगे, वन सेवेंटी नाइन latitude Lines. इसे हम अक्षांश रेखा कहते हैं, अक्षांश रेखा खींचे जा सकते हैं, ठीक है।
अब आइए जो डिस्टेंस, मैंने जैसा कि बताया कि जो latitude Lines होते हैं, ये दो latitude Lines आपस में पैरेलल होते हैं, इसलिए इनके बीच का जो डिस्टेंस है, दो latitude Lines के जो बीच का जो डिस्टेंस है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये जो बीच का जो डिस्टेंस यहाँ पे आप देख रहे हैं, ये क्या होगा, इक्वल होगा। इनके बीच का डिस्टेंस क्या होगा, इक्वल होगा। ये हमेशा क्या रहेगा, इक्वल रहेगा। पृथ्वी के किसी भी प्लेस पे जाइए तो टू latitude Lines के बीच हमेशा सेम डिस्टेंस रहेगा, ठीक है। लेकिन मैंने बताया कि जो जीरो डिग्री के जो लेटी जो अक्षांश रेखा होगी, इक्वेटर होगा, सबसे बड़ा latitude लाइन होगा वो अक्षांश रेखा होगा। जैसे जैसे हम डिग्री के मेजरमेंट को बढ़ाते जाएँगे वैसे वैसे latitude Lines की जो लेंथ है वो धीरे धीरे छोटी होती जाएगी, ठीक है। तो दो latitude Lines के बीच हमेशा कितने किलोमीटर का डिस्टेंस होगा, वो 111 किलोमीटर का जो है डिस्टेंस होगा। ये परीक्षा में पूछा गया क्वेश्चन है। दो latitude Lines के बीच हमेशा इक्वल डिस्टेंस होता है क्योंकि ये दोनों latitude Lines पैरेलल होते हैं, और इन दो latitude Lines के बीच मैक्सिमम 111 किलोमीटर का क्या होता है, मार्जिन होता है, डिस्टेंस होता है, ठीक है। तो ये हमने कुछ latitude Lines के बारे में समझा। इसके बाद latitude Lines को कुछ कुछ जो पर्टिकुलर डिग्री के जो latitude Lines हैं, जो अक्षांशीय रेखा हैं, उन्हें एक पर्टिकुलर नाम से जाना जाता है, उसे हम समझेंगे, ठीक है। इसके अतिरिक्त हम कुछ जोन्स हैं, हीट जोन्स हैं पृथ्वी पे, उस चीज़ों को भी हम देखने की कोशिश करेंगे। तो name of some particular latitude lines, name of some particular latitude lines and heat zones. तो latitude Lines के कुछ पर्टिकुलर latitude Lines Lines के क्या नाम है ये देखते हैं। तो जो जीरो डिग्री जो latitude लाइन है, मैंने बताया कि जो जीरो डिग्री जो latitude लाइन है उसे हम इक्वेटर कहते हैं। उसे क्या बोलते हैं, इक्वेटर, ठीक है। इसे हिंदी में बोलते हैं भूमध्य रेखा। जो 23 and half degree, 23 and half degree north latitude line है, नॉर्थ मतलब ऊपर में, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में, उसे हम बोलते हैं tropic of cancer. Tropic of cancer इसे हम बोलते हैं हिंदी में कर्क रेखा। उसके बाद जो 66 एंड हाफ डिग्री पे जो नॉर्थ पे जो latitude लाइन है उसे हम बोलते हैं आर्टिक सर्कल। क्या बोलते हैं? आर्टिक सर्कल, आर्कटिक वृत्त, ठीक है। तो ये तो हमने नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में कुछ latitude Lines के नाम को देखा। उसी तरह से southern hemisphere में जो 26, 23 एंड हाफ डिग्री जो नॉर्थ है, सॉरी साउथ है, उसे हम क्या बोलेंगे? Tropic of CAPRICON. इसे हम बोलते हैं मकर रेखा। इसे क्या बोलते हैं? मकर रेखा। उसके बाद जो है अंटार्कटिक सर्कल है 66 एंड हाफ डिग्री साउथ पे, इसे हम बोलते हैं अंटार्कटिक सर्कल, अंटार्कटिक वृत्त, ठीक है। तो ये कुछ latitude Lines हैं। कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ पे, मकर रेखा साढ़े तेईस डिग्री साउथ पे, आर्कटिक वृत्त साढ़े, साढ़े छियासठ डिग्री नॉर्थ पे, उसी तरह से अंटार्कटिक वृत्त साढ़े छियासठ डिग्री साउथ पे अवस्थित है। तो ये कुछ latitude Lines के नाम है। इसके अतिरिक्त हम कुछ हीट जोन्स को देखेंगे। क्योंकि पृथ्वी पे क्या होता है कि पृथ्वी पे सूर्य का जो प्रकाश है, चूँकि पृथ्वी जो है साढ़े तेईस डिग्री अपने अक्ष पे भी झुकी हुई है, जिसकी वजह से जो पृथ्वी का जो प्रकाश है, सूर्य, पृथ्वी, सॉरी, सूर्य का जो प्रकाश है पृथ्वी पे, वो जो है रेगुलर मैनर में सभी जगह नहीं होता है, वो सीजन वाइज क्या होता है, बदलते रहता है। तो अगर हम यहाँ पे, अगर हम यहाँ पे सपोज, सपोज ये मान लेते हैं सन है, तो सन का जो हीट है वो लंबवत जो है वो परपेंडिकुलर इन दोनों क्षेत्रों के बीच में चमकते रहता है, मतलब कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में। क्योंकि पृथ्वी थोड़ा टिल्टेड है, जिसकी वजह से क्या होता है कि डिफरेंस हो जाता है। हम, मैंने इस चीज, इस चीज को एक वीडियो मैंने कवर किया है, मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दे दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं डिटेल में। तो पृथ्वी का जो लाइट है वो साढ़े तेईस डिग्री कर्क रेखा और साढ़े तेईस डिग्री साउथ मकर रेखा के बीच लंबवत चमकती है, जो सूर्य है, जिसकी वजह से पृथ्वी का जो ये क्षेत्र होता है 23 डिग्री नॉर्थ से लेकर के 23 डिग्री साउथ तक का जो क्षेत्र है वो काफ़ी गर्म होता है। क्या होता है? काफ़ी गर्म होता है। इसी वजह से इस क्षेत्र को हम torrid zone, torrid zone, sorry, इस क्षेत्र को हम क्या बोलते हैं? Torrid zone. टोरिड जोन का मतलब उष्ण जो है, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र, इसे हिंदी में हम कहते हैं उष्णकटिबंधीय क्षेत्र, ठीक है। तो इस, इसे हम क्या बोलेंगे? टोरिड जोन बोलेंगे। क्यों? क्योंकि सूर्य का प्रकाश इस क्षेत्र में सालों भर लगभग जो है चमकते रहता है, जिसकी वजह से ये क्षेत्र काफी गर्म हो जाते हैं। इसलिए इस क्षेत्र को हम क्या बोलते हैं? टोरिड जोन बोलते हैं। इसके ऊपर जब हम जाएंगे नॉर्थ में और साउथ में दोनों तरफ, तो टेम्परेट जोन मौजूद है। टेम्परेट जोन कहते हैं कि ये थोड़ा सा गर्मी, यहाँ पे गर्म से थोड़ा कम रहेगा और ठंड से थोड़ा अधिक रहेगा, इसलिए इसे हम बोलते हैं उपोष्ण। उष्ण से थोड़ा कम क्या बोलेंगे? उपोष्ण। जैसे राष्ट्रपति होते हैं उस तरह से राष्ट्रपति के नीचे होते हैं उपराष्ट्रपति, उसी तरीके से यहाँ पे उष्ण से थोड़ा कम अगर जाएंगे तो क्या हो जाएगा? उपोष्ण। तो उपोष्ण जो होते हैं यहाँ पे, ये जो उपोष्ण क्षेत्र हैं वो साढ़े तेईस डिग्री से लेकर के साढ़े छियासठ डिग्री नॉर्थ latitude और साउथ latitude दोनों जगह जो है पृथ्वी पर ये मौजूद होते हैं। और ये क्षेत्र जो है मिला जुला करके ना ज़्यादा गर्म होते हैं और ना ज़्यादा ठंड होते हैं, ठीक है। तो इसलिए इसे हम उपोष्ण क्षेत्र कहते हैं। क्या बोलते हैं? उपोष्ण क्षेत्र। चलिए इसके ऊपर अगर हम जाते हैं छियासठ, साढ़े छियासठ से लेकर के नब्बे डिग्री तक के अगर हम एरिया में अगर जाते हैं, पृथ्वी को अगर कवर करेंगे तो उसे हम फ्रिजिड जोन बोलेंगे। फ्रिजिड जोन का मतलब होता है उसे शीत शीत क्षेत्र, ठीक है। तो ये जो होता है शीत क्षेत्र होता है जहाँ पे ठंड काफ़ी पड़ती है और यहाँ पे सूर्य का प्रकाश जो है लगभग लगभग जो है बहुत ही कम मात्रा में पहुँच पाता है, ठीक है। तो ये कुछ हीट जोन्स हैं, टोरिड जोन, टेम्परेट जोन और फ्रिजिड जोन। ये आप समझ गए होंगे कि इनका नाम जो है, जो इन जोन का जो डिवीज़न है वो सूर्य के सूर्य के द्वारा प्राप्त होने वाले प्रकाश के मात्रा के आधार पे किया गया है। जहाँ पे ज़्यादा प्रकाश की मात्रा पहुँचेगी वो क्षेत्र काफ़ी हीट हीटेड होगा, जिसकी वजह से वो काफ़ी गर्म होगा और गर्म होने से उसे उसका नाम रख दिया गया टोरिड जोन। उसके ऊपर हमने देखा टेम्परेट जोन, उसी तरह से फ्रिजिड जोन और भी ठंड वाले क्षेत्र में अगर जाते हैं तो इसके ऊपर अगर जाएंगे, फ्रिजिड जोन के ऊपर अगर हम दोनों पोल्स पे अगर हम जाते हैं तो उस पोल्स को हम उस क्षेत्र को हम करेंगे पोलर जोन। क्या बोलेंगे उसे हम? पोलर जोन, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे क्षेत्र हैं जो कि पृथ्वी पे जो है रिकॉग्नाइज किए गए हैं और ये हमें क्या करते हैं, इंफॉर्मेशन देते हैं कि पृथ्वी जो है, पृथ्वी पे किस किस कैसे कैसे जो है जोन्स मौजूद हैं, वहाँ पे कहाँ पे कितनी गर्मी है, ये हमें यहाँ से हमें पता चलता है। अब हम ये देखेंगे कि जो भारत है पूरे ग्लोब के संदर्भ में, पूरे ग्लोब के संदर्भ में भारत की जो स्थिति है वो कहाँ पे है, भारत कहाँ पे अवस्थित है। तो अगर ग्लोब पे आप अगर भारत को देखिएगा तो भारत कुछ आपको यहाँ पे ऐसे नजर आएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये मैंने भारत का जो है साउदर्न पार्ट बनाया है, भारत कुछ ऐसे नजर आएगा। क्यों? क्योंकि भारत में जो कर्क रेखा है वो गुजरात से होकर के या भारत के बीचों बीच होकर के ये लगभग जो है भारत को दो भागों में बांटती है। तो कर्क रेखा लगभग लगभग बीचों बीच बीच से गुजरता है, जिसकी वजह से भारत का जो आधा हिस्सा है, जो साउदर्न पार्ट है भारत का, वो इस क्षेत्र में टोरिड जोन में, टोरिड जोन के क्षेत्र में आ जाता है। इसके वजह से भारत का के जो साउदर्न पार्ट का जो क्लाइमेट है वो उष्ण क्लाइमेट हम यहाँ पे कह सकते हैं, ये टोरिड क्लाइमेट। तो इस वजह से हम ये कह सकते हैं कि जो भारत का जो क्लाइमेट है वो टोरिड क्लाइमेट है। टोरिड का मतलब उष्ण क्लाइमेट है। कहाँ पे? साउथ में।
उसी प्रकार से अगर हम साउथ में अगर हम सॉरी नॉर्थ में अगर हम जाते हैं तो भारत का जो नॉर्दर्न पार्ट है वो टेम्परेट जोन में पड़ता है। टेम्परेट जोन का मतलब उपोष्ण। तो हम ये निष्कर्ष निकाल सकते हैं, हम ये कंक्लूजन निकाल सकते हैं कि जो भारत की जो जलवायु होगी, भारत की जो क्लाइमेट होगी, वो भारत की क्लाइमेट कैसी होगी? वो उष्ण और प्लस उपोष्ण, ये दोनों तरह की क्लाइमेट यहाँ पे पाई जाएगी। ठीक है, तो आपने ये भारत के क्लाइमेट को समझा। अब आगे बढ़ते हैं। तो latitude Lines हमने कवर किया। latitude Lines के संदर्भ में हमने देखा क्या-क्या फैक्ट्स आ सकते हैं। अब आते हैं हम longitude Lines पे। ठीक है, ये longitude Lines को हम देखेंगे, longitude Lines क्या होते हैं। तो देखिए, जो जिस तरह से हमने बताया कि जो latitude Lines होते हैं वो हॉरिजॉन्टल लाइंस होते हैं। हॉरिजॉन्टल कहने का मतलब ये जो है ईस्ट टू वेस्ट क्या करते हैं, रन करते हैं पृथ्वी पर। उसी प्रकार से जो longitude Lines होते हैं वो वर्टिकल्स लाइंस होते हैं, मतलब ये north pole को south pole से जोड़ने का कार्य करते हैं। मतलब ये north pole से लेकर के south pole तक ये लाइंस खींचे गए होते हैं। ठीक है, ये जो इन दोनों लाइंस में जो डिफरेंस, बेसिक डिफरेंस ये है कि जो हमने latitude Lines देखा वो पूरे पृथ्वी पर फुल सर्कल का निर्माण कर रहे थे, जबकि latitude Lines ऐसा नहीं है, ये सिर्फ north pole को south pole से जोड़ते हैं, इसलिए ये हाफ सर्कल का निर्माण करते हैं, ये फुल सर्कल नहीं होते हैं, ये हाफ सर्कल का निर्माण करते हैं। ठीक है, ये creates, creates half circles expanded east to west from 0 degree prime meridian longitude to 180 degree longitude. देखिए, अगर हम यहाँ पे longitude Lines की अगर हम बात करें तो जो longitude Lines है वो ईस्ट से लेकर के ईस्ट की ओर एक जो है इनका विस्तार है, फैले हुए हैं, और वेस्ट की ओर भी ये फैले हुए हैं। तो जो बीच का जो लाइन है उसे हम बोलते हैं, जो मतलब हम एक कह सकते हैं ना कि जैसे हमने एक, एक पैमाना लिया, जैसे पृथ्वी तो गोल है, वहाँ पे हम ईस्ट वेस्ट को एक पर्टिकुलर रूप से हम बता नहीं सकते कि ये ईस्ट है वेस्ट है, क्योंकि वो गोल है। गोल चीज में हम ये नहीं निष्कर्ष निकाल सकते किधर ईस्ट है किधर वेस्ट है। उस, उस पॉइंट तक पहुँचने के लिए हमें एक क्या करना होगा, हमें एक, एक लैंडमार्क लेना होगा जहाँ से हम बता सकते हैं कि किधर ईस्ट है कहाँ वेस्ट है। तो जीरो डिग्री जो, जो longitude है, जीरो डिग्री longitude को हमने लैंडमार्क बना लिया, ताकि इस जीरो डिग्री longitude से, इस देशांतर रेखा से हम जो है राइट साइड को ले जाएँगे तो उसे हम क्या बोलेंगे, ईस्ट बोलेंगे। लेफ्ट साइड की ओर अगर हम जाएँगे तो उसे हम क्या बोलेंगे, वेस्ट बोलेंगे। क्योंकि पृथ्वी गोल है, जैसा कि मैंने बताया, कोई भी राउंड ऑब्जेक्ट में हम ईस्ट और वेस्ट को रिकॉग्नाइज नहीं कर सकते हैं जब तक कि उस पर एक पार्टिकुलर पॉइंट के संदर्भ में हम बात न कर रहे हों, ठीक है। तो जीरो डिग्री जो longitude line है, जीरो डिग्री longitude line से ईस्ट की ओर और जीरो डिग्री longitude line से वेस्ट की ओर जो है टोटल longitude Lines को खींचा गया है north pole से south pole की ओर। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये जो है हमारा जीरो डिग्री longitude line है ये, ठीक है, ये जीरो डिग्री longitude line है। इस जीरो डिग्री longitude line को हम प्राइम मेरिडियन कहते हैं। क्या बोलते हैं? प्राइम मेरिडियन, ठीक है, क्योंकि जितने भी जो भी समय की जो गणना है, जो हम टाइम जोन्स हम पढ़ते हैं कि हम, आपने देखा होगा कि अलग-अलग देशों में अलग-अलग समय जो है होते हैं। क्यों? क्योंकि देखिए पृथ्वी गोल है तो सूर्य का प्रकाश जो है पृथ्वी के किसी पार्टिकुलर पार्ट में ही चमक पाता है। अगर सपोज मान लेते हैं कि 12 बजे, अगर दोपहर की मैं बात कर रहा हूँ, तो 12 बजे दोपहर को पृथ्वी का जो, पृथ्वी पे जो सूर्य का जो प्रकाश है पृथ्वी के आधा भाग को ही कवर पाए, कर पाएगा। आधा जो उसका पार्ट होगा वो क्या होगा, अंधेरे में होगा। इसी वजह से अलग-अलग देशों में अलग-अलग टाइम जोन्स हैं ताकि कंफ्यूजन नहीं हो। अगर एक यूनिवर्सल टाइम जोन को अगर रख लिया जाएगा, जैसे हम मान लेते हैं कि 12 बजे दोपहर एक यूनिवर्सल टाइम है, ठीक है, 12 बजे दोपहर, तो उसके पिछले वाले पार्ट में भी वो कहेंगे कि 12 बजे जो है दोपहर हो रहा है। तो इस तरह से टाइम क्या हो सकते हैं, मिसमैच हो सकते हैं। इसकी वजह से अपने अपने देश के अलग-अलग जो है टाइम जोन्स होते हैं ताकि वो यूनिवर्सल टाइम जोन से क्या कर सके, मैच कर सके और उसे कॉम्प्रोमाइज़ ना होने दें, ठीक है। तो टाइम जोन को भी हम पढ़ेंगे अगले वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में हम टाइम जोन्स और कर्क रेखा, मकर रेखा, इन सभी चीज़ को देखेंगे। तो ये जीरो डिग्री जो longitude line है इसे हम प्राइम मेरिडियन लाइन बोलते हैं क्योंकि इससे समय की गणना की जाती है। ये जो प्राइम मेरिडियन जो लाइन है, जीरो डिग्री जो प्राइम मेरिडियन लाइन है, प्राइम मेरिडियन लाइन, इससे क्या किया जाता है, टाइम की गणना की जाती है, समय की गणना की जाती है, ठीक है। अब जीरो डिग्री को हम ग्रीनविच मीन टाइम भी बोलते हैं, दूसरा नाम इसका ये भी है। ग्रीनविच मीन टाइम इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये लंदन के ग्रीनविच नामक जो जगह है वहाँ से ये गुजरती है, इसकी वजह से इसका नाम ग्रीनविच रखा गया है। तो दो नाम है इसके, एक है ग्रीनविच मीन टाइम और जीरो डिग्री लॉन्ग, इसे हम प्राइम मेरिडियन कहते हैं, दोनों चीज़ें मैंने बताया। उसके बाद जीरो डिग्री से मैं कह रहा था कि ईस्ट की ओर जब जाएंगे तो कई latitude Lines खींचे गए हैं, एक एक डिग्री के अगर अंतराल पे अगर latitude Lines को अगर खींचें तो जीरो डिग्री से लेकर के 180 डिग्री तक ठीक है, जीरो डिग्री से लेकर के अगर सपोज मान लेते हैं कि ये हमारी पृथ्वी है, ठीक है, ये हमारा जीरो डिग्री क्या है, longitude line है, तो यहाँ से जो है एक डिग्री के अंतराल पे अगर ऐसे हम longitude Lines को अगर खींचें इस तरह से, ठीक है, तो पृथ्वी के बैक साइड में भी खींच सक, ये लाइंस खींचे जाएंगे। चूँकि ये थ्री डी नहीं है तो मैं यहाँ पे स्पष्ट स्पष्ट तौर पे यहाँ पे मैं दिखा नहीं सकता, तो आप ये एज्यूम कर लीजिए कि मैंने पीछे भी खींचा है। तो इसके पीछे ये जो जीरो डिग्री लाइन है इसके पीछे जब जाएंगे तो 180 डिग्री जो है longitude line होगा, ठीक है। तो यहाँ से लेकर के ईस्ट की ओर जब पूरा हम घूमेंगे पृथ्वी पर इस तरह से, तो पीछे साइड पे जो है 180 डिग्री तक हम पहुंचेंगे। तो टोटल जो longitude Lines होंगे जीरो से लेकर के वन से जीरो से लेकर के 180 डिग्री तक, वो टोटल कितने हो जाएंगे, वन से लेकर 180 डिग्री तक तो 180 डिग्री, 180 जो है longitude Lines हो गए, और प्लस में एक जीरो डिग्री का मैंने काउंट किया तो 181, ठीक है। उसके बाद अगर हम, ये तो मैंने बताया ईस्ट की ओर, उसी तरह से वेस्ट की ओर जब हम longitude Lines को जब हम खींचेंगे तो 180 डिग्री तक फिर जाएंगे, लेकिन 180 डिग्री जो longitude line है और जीरो डिग्री जो longitude line है वो दोनों यूनिक है, वो एक ही है, ठीक है। जब हम जीरो डिग्री से वेस्ट की ओर जब हम ऐसे राउंड होकर के पीछे लाइन खींचेंगे तो 180 डिग्री पे जब पहुंचेंगे तो चूंकि 180 डिग्री ऑलरेडी एक longitude Lines को हमने काउंट कर लिया है तो हम कितने खींच पाएंगे, 179 खींच पाएंगे। तो टोटल जो हमारे पास जो longitude Lines होंगे वो टोटल longitude Lines कितने होंगे, 360 होंगे। मतलब टोटल पृथ्वी पे एक डिग्री के अंतराल पे खींचे गए longitude Lines की संख्या कितनी है, 360 डिग्री है। उसी तरह से latitude Lines की संख्या मैंने बताया 179 है। अब देखते हैं longitude lines are not parallel like latitude lines, ये पैरेलल नहीं होते हैं, ठीक है। पैरेलल क्यों नहीं होते हैं, क्योंकि ये नॉर्थ से साउथ की ओर ये लाइन, ये जो है लाइन है, ये इनको ड्रॉ किया गया होता है। तो नॉर्थ से साउथ की ओर जब हम इस लाइन को ड्रॉ करेंगे तो जैसे जैसे हम साउथ की ओर, साउदर्न पोल की ओर और जैसे जैसे north pole की ओर जैसे हम बढ़ेंगे वैसे वैसे इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो धीरे धीरे क्या होते जाएगा, कम होते जाएगा। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे आप देखिएगा, यहाँ पे जो डिस्टेंस है ये क्या है, बिल्कुल कम हो गया है। यहाँ पे डिस्टेंस और भी कम है। यहाँ पे डिस्टेंस जो देखिएगा, जो बीच का जो क्षेत्र है यहाँ पे, जहाँ पे जीरो डिग्री इक्वेटर होगा वहाँ पे मैक्सिमम डिस्टेंस होगा दो latitude Lines के बीच में, ठीक है। तो जीरो डिग्री इक्वेटर पे latitude Lines के बीच में मैक्सिमम डिस्टेंस होता है और वो जो मैक्सिमम डिस्टेंस है 111.3 किलोमीटर होता है। इसे हम गोरे कहते हैं। इसे क्या कहते हैं, गोरे।
तो इस चीज को आप समझिएगा। तो maximum distance between two longitude lines is at equator, वो भी कितनी है, 111.3 kilometre. Distance between two longitude lines decreases reaching to the poles. Poles की ओर जाते हुए हम जो डिस्टेंस होता है दो longitude Lines के बीच में वो क्या होता है, डिक्रीज हो जाता है। तो ये था कुछ information about this longitude lines. उसके अतिरिक्त देखिए हम क्या देखते हैं, जब पृथ्वी पे जब हमने latitude Lines को और longitude Lines को दोनों को जब हमने ड्रॉ किया तो हमें एक इस तरह का ग्रिड शेप जो है पृथ्वी पे मिलता है, अर्थ पे मिलता है। इसे हम क्या बोलते हैं, ग्रिड्स बोलते हैं। ये जो ग्रिड्स होते हैं ये टाइम जोन्स, डेट जोन्स, इन सभी को डिटरमाइन करने का कार्य करते हैं। ये हम नेक्स्ट वीडियो में आगे देखेंगे। अब जो है हमारा ये जो है नेक्स्ट जो हमारा सब टॉपिक है वो है position of India on globe. Bharat पे, भारत जो है ग्लोब के संदर्भ में इसकी पोजीशन क्या है, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम ग्लोब में देखेंगे कि भारत कहाँ अवस्थित है, ये किस डायरेक्शन में अवस्थित है। उसके बाद हम इसके लैटिट्यूडनल और लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट की बात करेंगे कि इसका विस्तार कितना है। तो अगर भारत को अगर आप देखेंगे इस, इस ग्लोब में, आप यहाँ पे अगर भारत को देखते हैं, मैं यहाँ कलर चेंज कर लेता हूँ वाइट। तो यहाँ पे अगर भारत को आप देखते हैं तो ये जो है आप इस ग्लोब में यहाँ पे आप क्या देखेंगे, ये जो है ये जीरो डिग्री क्या है, प्राइम मेरिडियन है, जीरो डिग्री longitude है, जैसा कि मैंने बताया अभी पीछे पहले कि जीरो डिग्री longitude से ईस्ट और वेस्ट की ओर जो है लाइन खींचे गए हैं, उसे longitude Lines कहते हैं, नॉर्थ टू साउथ। अब ये जीरो डिग्री को हमने एक लैंडमार्क माना कि ये जो है एक मिड पॉइंट है। उसी तरह से ये नॉर्थ टू साउथ मतलब ये वाई एक्सिस यहाँ पे मैं इसे मान लेता हूँ। उसी तरह से अगर हम ये वर्टिकल लाइन है, एक हॉरिजॉन्टल लाइन अगर लेते हैं जीरो डिग्री इक्वेटर को, तो जीरो डिग्री जब इक्वेटर को हम वर्टिकल सॉरी हॉरिजॉन्टल लाइन लेंगे तो ये हमें हमें एक्स एक्सिस का कार्य करेगा। अब हम यहाँ पे भारत की पोजीशन को देखते हैं कहाँ पे है। तो भारत आप देख सकते हैं, अगर आप इसे ईस्ट मानते हैं, इसे वेस्ट, ये नॉर्थ और ये साउथ, तो भारत की जो स्थिति है वो नॉर्थ ईस्ट ग्लोब में अवस्थित है। भारत कहाँ अवस्थित है? नॉर्थ ईस्ट में है, मीन्स नॉर्थ ईस्ट हेमिस्फेयर में, नॉर्दर्न हेमिस्फेयर में, ईस्टर्न हेमिस्फेयर में, ठीक है। दो हेमिस्फेयर है, नॉर्दर्न हेमिस्फेयर और southern hemisphere. ये जो इक्वेटर है इसके दो हेमिस्फेयर में बांटता है, नॉर्दर्न हेमिस्फेयर और southern hemisphere में। उसी तरह से जीरो डिग्री जो मेरिडियन है, longitude line है, उसे वो भी जो है पृथ्वी को दो भाग में बांटता है, ईस्टर्न हेमिस्फेयर और वेस्टर्न हेमिस्फेयर। तो जो पृथ्वी है वो कहाँ अवस्थित है? नॉर्दर्न ईस्टर्न हेमिस्फेयर में।
ठीक है, तो ये प्रश्न भी पूछा गया कि पृथ्वी की अवस्थिति पूरे ग्लोब के संदर्भ में क्या है, तो ये नॉर्थ ईस्ट में अवस्थित है। आप याद रखिएगा इसे, ये कहाँ अवस्थित है? नॉर्थ ईस्ट में अवस्थित है। चलिए अब हम यहाँ पे देखेंगे कि जो पृथ्वी है वो नॉर्थ ईस्ट हेमिस्फीयर में तो अवस्थित है, लेकिन इसकी एक्सटेंट क्या है, मतलब ये एग्जैक्टली जो है कितने डिग्री latitude Lines तक और कितने डिग्री longitude Lines तक ये विस्तृत है। ठीक है, तो अगर हम इसके पहले अगर हम बात करते हैं latitude Lines की, तो latitude Lines मैंने बताया था कि ये जो है एक हॉरिजॉन्टल Lines होते हैं। तो हॉरिजॉन्टल Lines जो है, एक हॉरिजॉन्टल लाइन अगर हम यहाँ मान लेते हैं इस क्षेत्र में, इसे हम बोलते हैं इंदिरा कॉल। ये जो पृथ्वी का जो सबसे जो नॉर्थ नॉर्दर्न जो पॉइंट है उसे हम इंदिरा कॉल बोलते हैं। तो इंदिरा कॉल से जो latitude Lines जो पास करती है वो कितने डिग्री के हैं, और उसी तरह से सबसे जो दक्षिणतम बिंदु जो है यहाँ पे सबसे दक्षिण दक्षिणतम बिंदु देखिए ये अंडमान निकोबार आइलैंड में है, इस पॉइंट पे है, इसे हम बोलते हैं इंदिरा पॉइंट। ठीक है, क्योंकि जो अंडमान निकोबार आइलैंड है वो भारत के टेरिटरी का ही हिस्सा है, तो अंडमान निकोबार में वो पॉइंट अवस्थित है जिसे हम बोलते हैं इंदिरा पॉइंट। और इंदिरा पॉइंट से जो latitude Lines गुजरेगी वो किस latitude पे है इसे हम समझेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे हम देखेंगे कि जो इंदिरा जो इंदिरा जो पॉइंट है, हम्म, ये मैंने यहाँ पे मिस्टेक से लिख दिया सिक्स डिग्री फोर्टी फाइव। तो इंदिरा जो पॉइंट है, ठीक है, इंदिरा पॉइंट जो कि कहाँ अवस्थित है, अंडमान निकोबार आइलैंड का एक हिस्सा है। तो ये जो इंदिरा पॉइंट है वो six degree forty five minute latitude line पे अवस्थित है, सिक्स डिग्री पे। ठीक है, कहाँ अवस्थित है, सिक्स डिग्री पे। तो भारत का जो द, सबसे दक्षिणतम बिंदु है भारत के संदर्भ में, ग्लोब के संदर्भ में दक्षिणतम का कोई यहाँ पे पार्ट नहीं है, क्योंकि ग्लोब के संदर्भ में भारत जो है नॉर्थ ईस्ट हेमिस्फीयर में है। तो हम ये कह सकते हैं ग्लोब के रेस्पेक्ट में जो भारत का जो दक्षिणतम बिंदु होगा, जो साउदर्न मोस्ट पॉइंट होगा, वो सिक्स डिग्री फोर्टी फाइव मिनट क्या होगा, आप यहाँ पे सोच सकते हैं नॉर्थ होगा, न कि साउथ। ये भारत के संदर्भ में हालांकि साउथ है, लेकिन पूरे ग्लोब के संदर्भ में ये क्या है, नॉर्थ ही है। तो six degree forty five minute north. उसके बाद अगर और थोड़ा हम ऊपर जाते हैं, ये कन्याकुमारी तक अगर हम जाते हैं, तो कन्याकुमारी पे ये जो latitude Lines है इसकी जो डिग्री है वो है एट डिग्री फोर मिनट। ठीक है, आठ डिग्री चार मिनट पे कन्याकुमारी से latitude Lines गुजरती है। उसके बाद अगर हम नॉर्दर्न पॉइंट पे अगर जाते हैं, जैसा कि मैंने बताया ये जो पॉइंट है ये है इंदिरा, इंदिरा कॉल। ठीक है, ये जो पॉइंट है इंदिरा, इंदिरा पॉइंट, ये पॉइंट है हमारा कन्याकुमारी, कन्याकुमारी, ठीक है। तो जो इंदिरा कॉल से जो ले-, latitude Lines जो गुजरेगी, वो latitude Lines का जो मेजरमेंट होगा वो होगा 37 डिग्री 6 मिनट। 37 डिग्री 6 मिनट पे जो है इंदिरा कॉल से वो लाइन गुजरती है। तो भारत का अगर हम नॉर्थ टू साउथ एक्सटेंट की अगर बात करें तो 36 degree 6 minute north to 6 degree 45 minute north. यहाँ पे भी हमें नॉर्थ ही बोलना है, यहाँ पे साउथ नहीं बोलना है, क्योंकि ये हम ग्लोब के रिस्पेक्ट में हम भारत के एक्सटेंट को निकाल रहे हैं। उसी तरह से अगर हम मुख्य भूमि की अगर बात करें, भारत का जो मेन लैंड है, हालांकि ये मुख्य भूमि नहीं है, भारत का टेरिटरी है मान सकते हैं, लेकिन भारत के अगर मुख्य भूमि की अगर एक्सटेंट की अगर बात करें तो 37 डिग्री 6 मिनट नॉर्थ यहाँ से to 8 degree 4 minute north, ये हमारा नॉर्थ टू साउथ भारत के संदर्भ में ये इसका एक्सटेंट हो गया, ठीक है। अब आते हैं ईस्ट में, सॉरी, अ, लॉन्गिट्यूडनल, लॉन्गिट्यूडनल एक्सटेंट के बारे में। ये हमने लैटिट्यूडनल एक्सटेंट देख लिया कि latitude के संदर्भ में भारत कितना विस्तृत है। अब हम देखेंगे longitude के संदर्भ में भारत कितना, भारत का विस्तार कहाँ तक है। तो भारत पे ये जो पॉइंट आप देख रहे हैं, ठीक है, ये गुजरात में ये पॉइंट आता है, और ये जो डिग्री है यहाँ से जो, अ, longitude लाइन गुजरती है उसकी जो मेजरमेंट है वो है 68 डिग्री 7 मिनट। 68 डिग्री 7 मिनट ये गुजरात के गुहार मोता नामक, अ, प्लेस से ये जो है लाइन गुजरती है। और इसके अगर हम ईस्ट में अगर बात करते हैं, भारत के ईस्ट में, तो ये जो लाइन है वो 97 डिग्री, 97 डिग्री 25 मिनट तक ये लाइन क्या है, एक्सटेंड, एक्सटेंडेड, एक्सटेंडेड है, ठीक है। तो अगर भारत के संदर्भ में अगर हम इसके ईस्ट और वेस्ट विस्तार की अगर बात करें तो इसका विस्तार होगा 68 degree 7 minute east to 97 degree 25 minute east. यहाँ पे भी मैं कह रहा हूँ दोनों तरफ ईस्ट है। ईस्ट इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि ग्लोब के संदर्भ में ये कहाँ, कहाँ है, ईस्टर्न हेमिस्फीयर में लाई करता है। तो हम पूरे ग्लोब के रेफरेंस में, ग्लोब के संदर्भ में हम, अ, इसके एक्सटेंट को निकाल रहे हैं। लेकिन भारत के संदर्भ में अगर कहेंगे तो ये क्या है, भारत के जो 68 डिग्री है वो भारत के क्या है, वेस्ट में है, क्योंकि गुजरात भारत के वेस्टर्न पार्ट का हिस्सा है। और जो अरुणाचल प्रदेश से जो ये जो लाइन गुजर रही है 97 डिग्री 25 मिनट ईस्ट, ये गुज-, अ, भारत के ईस्टर्न पार्ट का हिस्सा है। तो भारत के संदर्भ में तो ईस्ट वेस्ट होगा, लेकिन ग्लोब के संदर्भ में हमें ईस्ट वेस्ट नहीं बताना है।
ये क्या होगा, दोनों ईस्ट होगा। तो ये हमने देख लिया, भारत के एक्सटेंट को देखा कि भारत की जो विस्तार है वो कितनी है, ठीक है। ये भी प्रश्न पूछा जाता है प्रश्न, एग्जाम में। अब इसके बाद टोरिड एंड टेम्परेट जोन, मैंने भारत के क्लाइमेट के बारे में अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया कि जो भारत की जो अवस्थिति है वो कुछ इस प्रकार से है। भारत यहाँ पे अवस्थित है ग्लोब में, इस तरह से भारत यहाँ पे अवस्थित है, यहाँ ये गुजरात है, गुजरात का हिस्सा है। तो ये जो साउदर्न पार्ट आप देख रहे हैं, ये भारत का जो दक्षिणतम बिंदु जो है, दक्षिणतम हिस्सा जो है वो टोरिड जोन में, ठीक है। टोरिड जोन कहने का मतलब क्या हुआ कि जीरो डिग्री से तेईस डिग्री तक मैंने बताया था कि टोरिड जोन होता है, क्योंकि सूर्य का प्रकाश यहाँ पे क्या होता है, लंबवत पड़ता है, जिसकी वजह से ये क्षेत्र काफी गर्म होते हैं। तो ये जो ये जो दक्षिणतम बिंदु है इसका, ये क्या है, उष्ण क्षेत्र है। तो भारत का दक्षिणतम क्षेत्र जो आता है उष्ण क्षेत्र में आता है, ठीक है। उसी तरह से अगर इसके उत्तर भाग की अगर बात करें तो ये उपोष्ण क्षेत्र में आता है। तो ये मैंने बता दिया। तो भारत की जो जलवायु है लगभग उष्ण और उपोष्ण दोनों तरह से मिक्स मिक्स जलवायु है। तो ये मैंने पहले ही ऑलरेडी मैंने बता दिया है। तो ये था latitude और longitude Lines के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन। नेक्स्ट वीडियो में हम भारत और कर्क रेखा के बीच में क्या संबंध है, कर्क रेखा और जो हमारा जो इंटरनेशनल टाइम लाइन है जो कि साढ़े बेरासी डिग्री है, जो कि इलाहाबाद के नैनी से होकर गुजरती है, ये किस किस स्टेट से गुजरती है, कर्क रेखा कहाँ से गुजरती है, इसके क्या महत्व है, ये हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। Thank you for watching this video.